हेलो गाइस, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दिया जाने वाला क्लास 9th का हिंदी ए सेक्शन का जो सैम्पल पेपर है उसको करेंगे। ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका पार्ट 1 हम पहले ही कर चुके हैं, आज हम पार्ट 2 करेंगे। पार्ट 1 में हम बहुत सारे क्वेश्चंस कर चुके थे, अब कुछ लिटरेचर का पार्ट रह गया था, उस क्वेश्चंस को आज हम सॉल्व करेंगे। तो ये सब पार्ट मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, विद शॉर्ट ट्रिक्स के साथ में समझाया है, ग्रामर स्पेशली, तो आप ज़रूर देखिएगा, आपको फाइनल एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है इसमें। तो हम देख लेते हैं फटाफट अपना जो फाइनल जो हम नहीं किया है वो हम निकालते हैं यहाँ से, और उसके बाद हम हमारा पेपर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये सब क्वेश्चंस मैं आपको पहले करवा चुकी हूँ। अब हम देखते हैं जो अब लिटरेचर का पार्ट है उसको हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से क्वेश्चन आंसर। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर 1 आपको क्या करना है, प्रश्न नंबर 11 है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 25 से 30 शब्दों में देने हैं। 2 नंबर का हर क्वेश्चन है और 3 क्वेश्चन आपको यहाँ पर करने हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, काजी होस में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी, दो बैल की कथा के आधार पर उत्तर दीजिए। तो ये चैप्टर दो बैल की कथा में से लिया गया कि काजी हाउस में जो कैद पशु थे, पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती है। देखो आप यहाँ से समझो, इससे रिलेटेड आप खुद भी अगर क्वेश्चन थोड़ा चेंज होकर आता है तब भी आप आंसर कर पाएंगे। क्यों ली जाती थी, क्योंकि एक तो उनकी गिनती हो जाती थी कि कोई गुम ना गया हो, कोई इधर उधर चला ना गया, इसीलिए उनकी हाजिरी ली जाती थी। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए आंसर क्या हो जाएगा, काजी हाउस में कैद पशुओं की हाजिरी ली जाती थी, इससे पशुओं की संख्या की जानकारी होती थी ताकि कोई जानवर अगर कैद से भाग जाए तो तुरंत उसका पता चल सके, और अगर किसी जानवर की तबीयत बीमार हो जाए, कुछ हो जाए तो भी उससे क्या हो, इजीली पता लगा सके हम। तो मेन क्या है, संख्या की जानकारी के लिए, और किसी की अगर तबीयत खराब हो गई है तो उसका पता लगाने के लिए काजी हाउस में क्या किया जाता था, पशुओं की जानकारी या हाजिरी ली जाती थी। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं क्या कहा गया, उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून न होने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय बना रहता था, लहासा की ओर पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। तो उस समय तिब्बत में हथियार जो थे वो उसका यूज नहीं कर सकते थे, इस तरह का कानून था। तो वहां पे जो यात्री घूमने जाते थे उनको किस तरह का भय बना रहता था। देखो जब हथियार नहीं रख सकते तो हमेशा डाकू जो है वो क्या कर सकते, डाकू कभी भी किसी को पकड़ सकते थे, मार सकते थे, कुछ भी, मतलब उनके हमेशा क्या रहता था, उन्हें घूमने से ज़्यादा इसी चीज़ का भय रहता था कि कहीं उनके साथ कोई हादसा ना हो जाए। तो देखते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून न होने के कारण यात्रियों पर हमेशा जान का खतरा बना रहता था। हथियार का कानून न होने के कारण लोग लाठी की तरह पिस्तौल और बंदूक लिए घूमते थे। मतलब हथियार का ये नहीं था कोई भी रख सकता था, कोई रूल रेगुलेशन नहीं था। डाकू लोग किसी भी यात्री को देखकर मार डालते थे, बाद में देखते थे कि उनके पास पैसा है या नहीं, मतलब पहले मार देते थे उसके बाद में देखते थे। तो उस समय कोई भी हथियार से रिलेटेड कोई भी कानून नहीं था, इसलिए कोई भी अपने पास में कुछ भी रख सकता था, स्पेशली डाकूज। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 3, उपभोक्तावाद की संस्कृति में पाठ के लेखक के अनुसार जीवन में सुख क्या है। किसी भी चीज का उपभोग करना, किसी भी चीज को यूज करना, ये क्या है, सुख है जीवन का। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो देखिए आंसर क्या हो जाएगा, लेखक के अनुसार, एक सेकेंड देखो क्या कहा गया, लेखक के अनुसार लेखक के अनुसार उपभोग का भोग करना ही सुख है, अर्थात जीवन को सुखी बनाने के लिए उत्पाद का जरूरत के अनुसार भोग करना ही सुख है। मतलब अपनी जरूरतों को उपयोग करना, मतलब अपनी जरूरतों के लिए जो भी चीजें यूज कर सकते हैं वो करना, वही क्या है, सुख है। क्या है, उपभोग का भोग करना, मतलब जितनी भी वस्तुएं जरूरत को सुखी बनाने के लिए जरूरी है, आरामदायक जिंदगी के लिए जरूरी है, उन सब का यूज करना ही क्या है, सुख है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए क्या कहा गया है, आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे दैनिक जीवन को किस प्रकार प्रभावित कर रही है। मतलब देखो, अब हर चीज आरामदायक के अकॉर्डिंग हम क्या करें, उसी के अकॉर्डिंग हमें जरूरत, मतलब उनकी जरूरत हो गई, हम उसके बिना रह नहीं सकते, हमारे जीवन को पूरी तरह से प्रभावित कर रही है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे दैनिक जीवन को किस प्रकार प्रभावित कर रही है। आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे दैनिक जीवन को पूरी तरह से प्रभावित कर रही है। हम वही खाते पीते हैं, पहनते ओढ़ते हैं जो आज के विज्ञापन कहते हैं। तो देखो जो ऐड आते हैं हम क्या देखते हैं एक्चुअली में, चाहे हम उस चीज़ को यूज़ ना करें, लेकिन जब हमने उसका एडवर्टाइजमेंट देखा है, हम उसके बारे में सुनते हैं, तो हम उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। उपभोक्तावादी संस्कृति के कारण हम धीरे धीरे उपभोगों के दास बनते जा रहे हैं। हम अपनी ज़रूरतों को अनावश्यक रूप से बढ़ा रहे हैं, मतलब इतनी ज़रूरत हमें होती ही नहीं है, लेकिन उसका ऐड देख देख कर हम उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, उसकी सुंदरता देख कर। तो ये क्या है, आजकल उपभोक्तावादी के लिए क्या होता जा रहा है, एक मतलब ज़रूरत बनती जा रही है हमारी, और उसके बिना हम रह नहीं पाते। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इन सब क्वेश्चन जो अभी तक आए हैं, इन क्वेश्चंस को 25 to 30 शब्दों में, मतलब कि 2 या 3 लाइनों में आंसर लिखना था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 आ रहा है। इसके अंदर जो क्या कहा गया क्वेश्चन को रीड करते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन 3 प्रश्नों के उत्तर 25 से 30 शब्दों में देने हैं। तो 2 नंबर के हैं क्वेश्चन, 3 क्वेश्चन आपको करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, कबीर ने सच्चे प्रेम की क्या कसौटी बताई है? तो आंसर देखिए क्या हो जाएगा। कबीर ने सच्चे प्रेम की कसौटी बताते हुए यह बताया है कि सच्चा प्रेम अर्थात जो ईश्वर को अपना प्रेमी समझकर उसे पाने का प्रयास करता है वही सच्चा प्रेम है। सच्चा प्रेमी ईश्वर के अलावा किसी और चीज से मोह नहीं रखता है, उसे मोह और संसार के बंधन में नहीं बांध सकते हैं। तो देखो सच्चा प्रेम किसे कहा गया, ईश्वर से सच्चा प्रेम करते हैं। हम क्या करते हैं, अपने साधना में लीन हो जाते हैं, उसे और किसी चीज का मोह नहीं है, उसे अपने परिवार का संसारिक मोह माया उसके अंदर नहीं है, मोह माया नहीं है और संसार का किसी भी बंधन का उसका क्या है वो उसको हम बांध नहीं सकते। तो इसे हमने क्या कहा है, इसे हमने सच्चा प्रेम कहा है कबीर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में क्या कहा गया सेकंड में, ब्रजभूमि के प्रति कवि रस खान का प्रेम किन किन रूपों में अभिव्यक्त हुआ है। ब्रजभूमि में कवि रस खान का प्रेम, तो रस खान का प्रेम किन किन रूपों में अभिव्यक्त हुआ है उसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए किस तरह से लिखेंगे आप यहाँ पर। ब्रजभूमि के प्रति कवि का प्रेम भिन्न भिन्न रूपों में व्यक्त, मतलब उन्होंने भिन्न भिन्न रूप में अपना जो प्रेम है वो अभिव्यक्त किया है। कवि गोकुल गांव में गांवों के प्रति प्रेम रखते हैं। पहले तो सबसे पहले गांव, जो गांव है वहां पे गवालों के प्रति क्या रखते हैं, प्रेम रखते हैं, इसीलिए वे अगले जन्म में वहां वहीं जन्म लेना चाहते हैं। वह पशु बनकर वहां गायों के बीच रहना चाहते हैं। तो उसके अलावा देखो पहले तो गवाल बनना चाहते हैं, लेकिन इसके बाद सेकंड क्या है, वो गाय बनकर वहां पे रहना चाहते हैं। वहां के पर्वतों के प्रति कवि का प्रेम है, वहां के पर्वतों के प्रति भी कवि का प्रेम व्यक्त हुआ है। कवि के मन में ब्रज में रहने वाली यमुना नदी और वहां पे खड़े कदम के पेड़ों के प्रति भी अत्यंत प्यार। तो किन किन चीजों के लिए प्यार हुआ है? सबसे पहले ग्वालों के लिए, गायों के लिए, पर्वतों के लिए, यमुना नदी के लिए और कदम के पेड़ों के लिए, इन सब चीजों के लिए प्रेम जो है वो अभिव्यक्त हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम क्या कहा गया है। वाक कविता में रस्सी किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और कैसी, वह कैसी है? तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो देखिए वाक कविता में रस्सी यहाँ पर मानव के शरीर के लिए प्रयुक्त हुआ है। तो रस्सी किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? मानव के शरीर के लिए। यह रस्सी कच्ची और नाशवान है, मतलब देखो मानव का शरीर क्या है, नाशवान है ना, तो ये रस्सी कैसी है, कच्ची है और नाशवान है, अर्थात कब टूट जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। इसी तरह जीवन की डोर आप थोड़ा और ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। इसी तरह जीवन की डोर है, कब खत्म हो जाए, कुछ हो जाए, कुछ नहीं कहा जा सकता, तो ये भी क्या है, नाशवान है। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। वाक कविता में कवित्री द्वारा मुक्ति के लिए किए जाने वाले प्रयास व्यर्थ क्यों रहे हैं? तो आइए देखते हैं आंसर। तो देखिए आंसर में क्या कहा गया है, कवित्री के कच्चेपन के कारण उनकी मुक्ति के सारे प्रयास विफल हो रहे हैं, अर्थात वह इन संसारिकता और मोह के बंधनों से मुक्त नहीं हो पा रही है। ऐसे में वह प्रभु भक्ति सच्चे मन से नहीं कर पा रही है और अभी पूर्ण रूप से प्रौढ़ता नहीं आई है। मतलब उसकी जो मुक्ति पाने की जो कोशिश थी वो व्यर्थ क्यों हो रही है? क्योंकि वह अपने मोह के बंधन से, इस संसारिकता के जो बंधन है उससे मुक्ति नहीं हो पाई अभी तक, उसका वो मोह छोड़ ही नहीं सके, मोह त्याग ही नहीं सकी है, तो वह किस प्रकार से सच्चे मन से भगवान की प्रार्थना करेगी? अगर सच्चे मन से भगवान की प्रार्थना नहीं कर पाएंगे हम सच्चे मन से, तो मुक्ति को किस तरह हमें मिलेगी? अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 13 क्वेश्चन। इनमें आपको दो प्रश्नों के आंसर करने हैं और जिनके शब्द 60 मतलब 6-7 लाइन्स इसके अंदर आंसर होना चाहिए। तो देखते हैं सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया 13 का, आपदाओं से निपटने के लिए अपनी तरफ से इस जल प्रलय में पाठ के आधार पर कुछ सुझाव दीजिए। तो देखो यहाँ पे एक जनरल क्वेश्चन कहा गया कि आपदा, किसी तरह की प्राकृतिक कोई आपदा आती है तो उस तरह से आप किस तरह से बच सकते हैं, अपनी तरफ से आपको जल प्रलय चैप्टर से रिलेट करते हुए इस चैप्टर को उसका आंसर देना है कि कोई अगर मुश्किल आ जाती है, कुछ ऐसी प्राकृतिक आपदा आती है तो आप किस तरह से अपने आप को बचा सकते हैं। तो ये देखते हैं आंसर इसका। तो देखिए क्या है, हम इस पे थोड़ा छोटा मैंने लिख दिया कि एक ही में से सारा आंसर आ जाए। तो प्राकृतिक आपदाओं से निपटने का सबसे बेहतर तरीका है सतर्क रहना। हमें मौसम की जानकारी रखनी चाहिए और अपने सुरक्षा तंत्र से जुड़ा रखना चाहिए, मतलब हमें किस तरह से बचाव रखना है अपने आसपास का, उससे नॉलेज में रहना चाहिए। आपदाएं किसी को बताकर नहीं आती है, इसीलिए हमें चाहिए कि हमारी सरकार सभी प्रकार की आपदाओं से निपटने के इंतजाम करके रखे। आपदा से निपटने के लिए तात्कालिक और दीर्घकालिक उपाय करने चाहिए। आपदाओं से संबंधित उपकरणों का उचित रख रखाव होना चाहिए ताकि समय पर इनका उपयोग किया जा सके। आपदाओं से निपटने का सभी प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। जनता तथा सरकार को आपदाओं के समय सूझबूझ, धैर्य और विवेक से काम लेना चाहिए। तो देखो क्या जनरल क्या है, अब आपदा तो बताकर नहीं आएगी ना कि ये मुश्किल आने वाली है, तो हमें हमेशा सतर्क रहना चाहिए, मौसम की जानकारी लेते रहना चाहिए। और इसके अलावा क्या है, सरकार को भी पूरा तैयार रखना चाहिए, हर एक सिस्टम को ओके रखना चाहिए, कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो उसके लिए हमेशा मतलब क्या रहना, तैयार रहना चाहिए और हमेशा थोड़ा जानकारी देते रहना चाहिए, अवेयरनेस फैलाते रहना चाहिए, सूझबूझ के साथ काम करना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। तो ये सब चीज़ें हम इसके अंदर लिख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, सेकंड क्वेश्चन, इस जल प्रलय में पाठ के आधार पर बताइए कि मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया है और क्यों। तो मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया है और क्यों? तो आंसर देखिए, मृत्यु का तरल दूत बाढ़ में उफनते तथा तेजी से सबको अपने अंदर डुबोते हुए पानी को कहा गया। तो मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया? जो बाढ़ का उफनता हुआ पानी है, एकदम तेज लहरों के साथ जो पानी आता है, जो सबको अपने अंदर डुबोता हुआ जा रहा था, उस पानी को कहा गया है। बाढ़ का पानी जिस जिस इलाके में जा रहा था वहां अपनी गति को और तेज करते हुए सबको डुबोता जा रहा था, इसीलिए उसे क्या कहा गया? तरल दूत। तरल मतलब कि लिक्विड, और पानी कैसा होता है? लिक्विड होता है। तो इसीलिए जो पानी है, बाढ़ का पानी है, उसे तरल दूत कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग, बाढ़ की सही जानकारी लेने और बाढ़ का रूप देखने के लिए लेखक उत्सुक क्यों था? इस जल प्रलय पाठ के आधार पर उत्तर दीजिए। तो बाढ़ की सही जानकारी लेने के लिए और बाढ़ को देखने के लिए बाढ़ किस तरह से होती है, लेखक इतना उत्सुक क्यों था, उसके बारे में आपको बताना है। तो देखते हैं इसका आंसर। तो आंसर देखिए, मनुष्य होने के नाते लेखक काफी जिज्ञासुक थे, मतलब जिज्ञासा बहुत थी उनके अंदर जानने की। उन्होंने बाढ़ का कहर कभी भोगा नहीं था, मतलब उन्हें पता नहीं था कि बाढ़ एक्चुअली किस तरह से बाढ़ आती है। वे बाढ़ पर लेख, कहानी, रिपोर्ट लिख देंगे, यहाँ पे रिपोर्ट आदि लिख चुके थे। मतलब देखो, निबंध लिखना या ये सब थोड़ा सा आसान होता है, वो इस तरह की कहानियाँ या लेख लिख चुके थे, लेकिन एक्चुअल में उन्होंने ये अनुभव नहीं किया था। परंतु किसी नगर में, विशेषकर अपने नगर में पानी किस प्रकार घुसेगा जानना बिल्कुल नया अनुभव था। मतलब कि किस तरह से बाढ़ आएगी, फिर क्या क्या उपाय किए जाएंगे, क्या कौन कौन सा घर बहेगा, मतलब ये सब चीज़ें वो देखना चाहते थे। क्या क्या चीज़ें बह जाती है, कौन सी डूबती है, कौन सी तैरती है, ये सब चीज़ें वो देखना, अनुभव करना चाहते थे। इसीलिए वो बाढ़ का इंतजार कर रहे थे कि किस रूप में बाढ़ आएगी, और वो ये जानना चाहते थे। अब वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, नेक्स्ट रचनात्मक लेखन के लिए हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। Thank you guys.